तो हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है? विंडोज़ के laptops की मार्केट काफ़ी ज़्यादा चेंज होने वाली है इस साल और ये एक काफ़ी बड़ा अपग्रेड होगा। बिल्कुल ऐसा समझ सकते हो आप जैसा Apple के मैकबुक्स जो 2019 में आए थे, arm बेस्ड M1 processor जब आया तो वहाँ पे हमें काफ़ी बड़ा जंप देखने को मिला, खासकर पावर इफिशियंसी और परफॉर्मेंस के मामले में। मैकबुक्स पर इस चैनल पे हमने काफ़ी बात की है और अपने रिव्यूज़ में मैंने तीन चीज़ों को हमेशा अप्रिशिएट किया है। पहला, ग्रेट बैटरी लाइफ, वो भी ग्रेट परफॉर्मेंस के साथ, और तीसरा इसका फॉर्म फैक्टर, काफ़ी पतले पतले laptops होते हैं और ये सब Windows Laptops के लिए कर पाना, वो भी सब कुछ एक साथ, अभी तक तो पॉसिबल नहीं था। इंटेल AMD ने कोशिश काफ़ी की, बट क्योंकि वो x86 आर्किटेक्चर पर बेस्ड हैं अभी तक, तो या तो थर्मल्स और उस फॉर्म फैक्टर में उतनी परफॉर्मेंस आज तक डिलीवर नहीं कर पाते हैं जैसा हमें Apple मैकबुक्स में देखने को मिल जाता है। बट अब यहाँ पर snapdragon X Elite की एंट्री के बाद चीज़ें बदलने वाली हैं और Apple को अच्छी खासी टक्कर मिलने वाली है। ये भी एक आर्म बेस्ड प्रोसेसर होने वाला है, पावर इफिशियंसी फोकस्ड। अब ऐसा नहीं है कि Qualcomm इसके अंदर कुछ नया है, जितने भी हमारे स्मार्टफोन्स में प्रोसेसर होते हैं सब आर्म बेस्ड ही हैं और Qualcomm के पास एक एज है काफ़ी सालों का। पहले भी ये मार्केट में आ चुके हैं बट उस टाइम इतने पॉपुलर नहीं हुए थे, उसके भी कुछ रीजंस हैं। बट Qualcomm को पता है कि भाई आर्म बेस्ड में ही फ्यूचर है, तो इस बार इस चीज़ को लेकर Qualcomm काफ़ी ज़्यादा सीरियस है। स्कोर्स और बेंचमार्क्स काफ़ी प्रॉमिसिंग है इस बार इस चिप के। Apple को पछाड़ने की पूरी तैयारी है, Windows 12 भी आ रही है, Gaming की भी बात करेंगे इस वीडियो में डिटेल में। चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE कर लें। सबसे पहले Qualcomm की थोड़ी हिस्ट्री बताता हूँ आपको, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। 2019 में Apple के तीन एक्स एम्प्लॉयज़ जिन्होंने Apple सिलिकॉन की डेवलपमेंट में अच्छा खासा काम किया था, एक कंपनी फाउंड करते हैं जिसका नाम nuvia था। ये एक चिप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी थी जिन्होंने बाद में एक सर्वर प्रोसेसर बनाया था 12 कोर का। मार्च 2021 में nuvia को Qualcomm ने एक्वायर कर लिया और इनडायरेक्टली nuvia की पूरी टीम Qualcomm की हो गई। 2023 अक्टूबर में ये एक इवेंट करते हैं जहां पर Snapdragon X Elite processor और इसका CPU जिसको ये ओरायन बोलते हैं, इनको अनाउंस किया जाता है, जो कि 4 नैनोमीटर बेस्ड है। और कमाल की बात यह है कि ये चिप भी 12 कोर के साथ आती है। Apple की M2 chip को इंटेल के i9 13980HX को सिंगल कोर मल्टी कोर में बड़े आराम से बीट कर देता है, वो भी 70% तक लेस पावर कंज्यूम करके। इस 23 वॉट वाले वर्जन के अनाउंसमेंट के बाद इवेंट के कुछ दिन बाद ही Apple अपने M3, M3 Pro, M3 Max वाले मैकबुक्स को लॉन्च कर देता है और Qualcomm दोबारा से अभी एक मार्च में इवेंट करता है जहां पे इन्होंने काफ़ी फॉरेन क्रिएटर्स को भी बुलाया था। वहां पर हमें बेंचमार्क्स में 80 वॉट वाला एक हाई परफॉर्मेंस इनका वर्जन देखने को मिलता है और ये डायरेक्टली टक्कर देने के लिए है M3 Max जैसे हाई एंड प्रोसेसर्स को। अब इनके दो वर्जन हमारे पास हैं, एक 23 वॉट और एक 80 वॉट, और इनके काफ़ी बेंचमार्क्स और डिटेल्स अब हमारे पास हैं। थोड़ा सिंपल करके बताता हूं आपको। अगर इसके 23 वॉट वाले वर्जन की बात करें स्पेसिफिकली, तो ये गीकबेंच और सिनेबेंच स्कोर्स में इंटेल के लेटेस्ट अल्ट्रा 7 155H को सिंगल कोर और मल्टी कोर दोनों में बड़े आराम से बीट कर देता है। क्योंकि Snapdragon X Elite में 12 कोर्स हैं तो ये डायरेक्टली कंपीट करता है Apple के M3 Pro chip के साथ। और अगर हम इसके स्कोर्स की तरफ देखें तो सिनेबेंच स्कोर्स में काफी क्लोज इसके बेंचमार्क्स आते हैं।
अगर आप नज़र डालोगे पावर ड्रॉ की तरफ तो यहाँ पर भी M3 MacBook Air को छोड़ के ये सबसे कम पावर ड्रॉ करता है, इवन 11 कोर M3 Pro और 12 कोर M3 Pro chip से भी कम। बात करें परफॉर्मेंस पर वॉट की तो यहाँ पर भी M3 MacBook Air को छोड़ के इसके रिजल्ट सबसे बेस्ट आते हैं। बट अगर इसके 80 वॉट वाले कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो सिनेबेंच स्कोर्स में 12 कोर वाले M3 Pro के काफ़ी क्लोज आ जाता है सिंगल कोर में, और मल्टी कोर में इसको बीट भी कर देता है। और सिर्फ M3 Max इससे काफ़ी ज़्यादा मार्जिन से आगे है, बाकी अपनी परफॉर्मेंस कैटेगरी में सबको ये बीट करता है। बट अगर इसके पावर ड्रॉ और परफॉर्मेंस पर वॉट पर नजर डालें तो इस केस में ये उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहा है। सो मे बी 80 वॉट वाला वर्जन अभी फिलहाल इतना ऑप्टिमाइज नहीं है और बेंचमार्क्स में हाई स्कोर्स लाने के लिए ही इसको दिखाया गया, और लैपटॉप्स में आ भी पाएगा इसके भी चांसेस मुझे कम लगते हैं। बट सरप्राइजिंगली इसका 23 वॉट वाला वर्जन काफ़ी कमाल कर सकता है बैटरी लाइफ के मामले में, पावर इफिशियंसी के मामले में और परफॉर्मेंस में, जब ये पोर्टेबल लैपटॉप्स में हमें देखने को मिलेगा। इसके अलावा भाई एक्स एलीट के अंदर एक अलग से एनपीयू भी होने वाला है, और ये जो एनपीयू है ये एआई के जो टास्क हैं उनको टेक ओवर कर लेगा, और जो इसका टॉप्स नंबर है ट्रिलियन ऑपरेशंस पर सेकंड वो काफ़ी ज़्यादा है, ये इवन बेस्ट है 45 टॉप सिर्फ एनपीयू का, और सीपीयू के साथ तो ये और हाई जा सकता है। इस एनपीयू की मदद से एआई वाले जो टास्क हैं उनको करने में काफ़ी मदद मिलेगी और सीपीयू फ्री रह सकता है, इससे पावर इफिशियंसी भी बढ़ेगी। और ये जो एनपीयू है ये है ही एआई जैसे टास्क करने के लिए ऑप्टिमाइज पूरी तरीके से। और GPU की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी ये M3 के GPU के साथ डायरेक्टली कम्पीट कर रहा है। और Benchmark स्कोर्स की बात करें तो Apple की M2 chip और इंटेल के अल्ट्रा सेवन वन फाइव फाइव H को बहुत आराम से बीट कर देता है। बट यहाँ पर एक प्रॉब्लम भी है, क्योंकि ये चिप आर्म बेस्ड होने वाली है तो ज़्यादातर गेम्स जो आर्म पर रन करते हैं वो या तो किसी एमुलेशन की मदद से रन करते हैं या फिर हाइब्रिड होते हैं। हालांकि कुछ नेटिव गेम्स भी हैं बट अभी के हिसाब से वो नंबर में काफ़ी कम है। एमुलेशन जो है वो करता क्या है Gaming के साथ, परफॉर्मेंस को डिग्रेड कर देता है काफ़ी ज़्यादा, तो ऐसे में नेटिव गेम्स का सपोर्ट होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। Qualcomm का कहना है कि जो भी टाइटल स्टीम पे फिलहाल अवेलेबल हैं वो इस चिप के साथ कंपेटेबल होंगे जब ये लॉन्च होगी। बट यहाँ पे आपकी जो Gaming एक्सपेक्टेशंस हैं उनको थोड़ा कम लेकर ही चलोगे तो बेटर होगा। इसके दो रीजंस हैं। पहला, अपने रिसेंट इवेंट में जो इन्होंने गेम्स दिखाए इस चिप के ऊपर वो ये ट्वेल्व हंड्रेड पी पर प्ले कर रहे थे लो सेटिंग्स में, और ये जो Gaming परफॉर्मेंस है इसको आप इक्वल मान सकते हो लगभग लगभग इंटेल के इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स के साथ ही, जैसा आपको इंटेल आर्क वगैरह में मिल जाती है। ऐसे में ये सवाल भी उठ सकता है कि भाई डेडिकेटेड GPU का ऑप्शन इसमें हमें देखने के लिए मिलेगा या फिर नहीं जब ये लॉन्च होंगे। तो ये तो क्लियर है कि जो इनिशियल इसके जो लैपटॉप्स आएंगे, लॉन्च होंगे प्रोडक्ट्स, उनमें हमें इंटीग्रेटेड GPU का ही ऑप्शन मिलेगा। बट यहाँ पर ये एक बैड न्यूज़ हो सकती है Gaming के लिए जो लोग सीरियस हैं। लेकिन भाई जब डेडिकेटेड GPU का ऑप्शन आएगा तो, तो भाई डेफिनेटली ये तो भाई मचाएगा Gaming के मामले में। बट अभी का जो सीन है वो तो यही है। दूसरा रीज़न जिसकी मैं बात कर रहा था वो है गेम्स का सपोर्ट। देखना होगा कि भाई गेम्स कितनी जल्दी नेटिव सपोर्ट लेके आ पाते हैं इस नई चिप के लिए।
हमें पता है Apple 2019 में अपने मैकबुक्स के साथ आया था, M1 सीरीज़ के साथ, आज भी भाई स्ट्रगल कर रहा है, गेम्स उतने है ही नहीं अभी भी। तो ये टाइम ही बताएगा कि भाई Gaming के लिए ये चिप कैसी निकल के आती है, कितने टाइम में ये एक Gaming के लिए ऑप्टिमल चिप बन पाती है। बट हाँ, इसका GPU तो केपेबल है, इस बात से डिनाई नहीं किया जा सकता, और ऐसे में इस GPU का फ़ायदा कुछ लोगों को होगा डेफिनेटली, और वो लोग कुछ इस तरीके के हैं जिनको चाहिए होता है कि हाँ भाई हमें पोर्टेबल लैपटॉप चाहिए, वेल बिल्ट लैपटॉप चाहिए, हाई परफॉर्मेंस भी होनी चाहिए और हमारे video editing, graphic designing, software development ऐसे टास्क के आराम से हैंडल कर ले लैपटॉप। तो इस तरीके का जो एक सेक्शन है उसको इसका 23 वॉट वाला जो वर्जन है वो बड़े आराम से फुलफिल कर सकता है। वहाँ पर हमें काफ़ी ज़्यादा लैपटॉप्स भी देखने के लिए मिल सकते हैं और मैं भी इसी के लिए ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। वीडियो एडिटिंग की स्पेसिफिकली बात करें तो यहाँ पे डाविंची रिजॉल्व और Qualcomm भाई इसको ऑप्टिमाइज़ करने में लगे हुए हैं इस चिप के लिए, ताकि इसका जो NPU है और AI वाले फीचर्स हैं उनको अच्छे से यूटिलाइज़ किया जा सके। दूसरी बात ये भी है कि भाई हो सकता है कि हमें विंडोज़ के मैकबुक्स देखने के लिए मिल जाएँ और यहाँ पे Apple को डायरेक्टली कॉम्पिटिशन तो है ही, इसका फ़ायदा आपको और हमें मिलेगा, हमें ज़्यादा ऑप्शंस मिलेंगे एक्सप्लोर करने के लिए मैकबुक्स के साथ भी। अब भाई ये तो सारी बात हुई इस नए प्रोसेसर के बारे में। Windows 12 भी इधर आने वाली है और विंडोज़ का जो फोकस है काफ़ी टाइम से वो पूरी तरीके से पावर इफिशिएंसी और बैटरी लाइफ को कैसे बढ़ाया जाए इन लैपटॉप्स के अंदर इसके ऊपर है, और साथ में ऑन डिवाइस एआई के जो फीचर्स हैं उनको कैसे एक्सप्लोर किया जाए। जहाँ पर भाई विंडोज़ लगा हुआ है इसको आर्म रेडी बनाने में नए प्रोसेसर के लिए, और जो बात अब समझ में आती है काफ़ी क्लियर है कि विंडोज़ पूरी तरीके से आर्म की डायरेक्शन में आगे जा रहा है। बट पहले भी हमें विंडोज़ के साथ आर्म बेस्ड लैपटॉप्स देखने के लिए तो मिले ही थे, तो इस बार ऐसा क्या स्पेशल है? जो एक मेजर प्रॉब्लम होती थी पहले वो है सॉफ्टवेयर सपोर्ट। कुछ नेटिव ऐप्स को छोड़कर जितनी भी ऐप्स थी, एक तो उतनी ऐप्स थी ही नहीं पहले, बाकी जितनी भी थी वो पूरी तरीके से डिपेंडेंट थी एमुलेटर पर, जो कि उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करती थी। दूसरा, यहाँ पर जो प्रोसेसर्स Qualcomm की तरफ से इन लैपटॉप्स में डाले गए थे वो पूरी तरीके से पीसी के लिए कॉम्पेटिबल नहीं थे, वो सिर्फ मोबाइल प्रोसेसर्स थे या फिर उनके ट्वीक्ड वर्जन्स आप कह सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा। यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम है वो snapdragon X elite अच्छी तरीके से सॉल्व कर देता है। एमुलेशन की भाई बात की जाए तो इन सालों में ये काफ़ी बेटर हो चुका है और Windows 12 के आने के साथ और भी ज़्यादा बेटर हो जाएगा। अब हमने Apple के केस में देखा कि कैसे उन्होंने अपने रोजेटा एमुलेटर के साथ सबको हैरान कर दिया था और जो परफॉर्मेंस निकल के आ रही थी ऐप्स की वो काफ़ी बढ़िया निकल के आ रही थी, क्लोज टू नेटिव आप बोल सकते हो। अगर माइक्रोसॉफ्ट उस लेवल का एमुलेशन क्रैक कर पाता है तो एक काफ़ी बड़ा गेम चेंजर होगा और मैं मानता हूँ कि माइक्रोसॉफ्ट डेफिनेटली इस मामले में कर ही रहा होगा, इससे अच्छा कर लेगा बड़ी। नेटिव ऐप्स भी आज पहले से ज़्यादा हैं, WhatsApp, Teams, Visual Studio, Photoshop, Zoom, और इस साइट पे आप देख भी सकते हो। गूगल क्रोम भी अभी मार्च में ही नेटिवली लॉन्च हुआ है आर्म के लिए, तो ये भी समझ में आता है कि ये जो लिस्ट है ये काफ़ी तेज़ी से बढ़ती जा रही है। दूसरी जो प्रॉब्लम थी, लिमिटेड मॉडल्स ही अवेलेबल थे, Surface Pro 9 5G ऐसे मॉडल्स ही हमें देखने को मिलते थे। ये भी यहाँ पे Qualcomm ने क्लियर किया है कि इस बार जितने भी मेजर आपके लीडिंग मैन्युफैक्चरर्स हैं वो ऑनबोर्ड होंगे इस चिप के साथ laptops को लॉन्च करने में। सो ये भी एक प्रॉब्लम जो थी ये भी सॉल्व होती है यहाँ पर। सो ये काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग भी होगा कि कैसे हमें नए नए laptops इस चिप के साथ देखने के लिए मिलते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि thin and light category portable laptops वाला जो सेक्शन है उसमें काफ़ी ज़्यादा हमें मॉडल्स देखने के लिए मिल जाएंगे, काफ़ी कुछ होगा एक्सप्लोर करने के लिए, वो भी बेटर परफॉर्मेंस के साथ इस बार। हालांकि इन प्रोसेसर्स की जो टीडीपी है वो कॉन्फ़िगरेबल है 23 वॉट से लेकर 80 वॉट तक। ऐसे में यहाँ पे इनको बड़े आराम से किसी भी लैपटॉप में फिट किया जा सकता है ईजिली। बट अगर हम स्पेसिफिकली पोर्टेबल laptops की बात करें तो ऐसे में मेरे दिमाग में एक क्वेश्चन आया कि क्या ये फैनलेस डिज़ाइन के साथ आ सकते हैं जैसे हमें Apple के मैकबुक एयर मॉडल्स में देखने को मिलता है। तो समझना होगा कि Apple के जो मैकबुक एयर है उसका जो टीडीपी रेंज है वो 10 से 15 वॉट रहता है और 15 वॉट फैनलेस डिज़ाइन होने के लिए एक लिमिट है। यहाँ पर ये जो चिप है snapdragon x elite, इसका टीडीपी 23 वॉट है लोअर साइड पर अगर देखा जाए तो। यहाँ पे जो हमें laptops देखने के लिए मिलेंगे वो फैनलेस डिज़ाइन के साथ तो नहीं होंगे, बट इतने हाई परफॉर्मेंस फैंस की ज़रूरत भी नहीं है। तो हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं थोड़े लाइटली पावर्ड कम नॉइस करने वाले laptops हमें देखने के लिए मिल जाएंगे। सो ये तो सारी बात ठीक है, लेकिन भाई ये नए laptops नई चिप के साथ हमें मार्केट में कब तक देखने के लिए मिलेंगे? फिलहाल तो भाई कुछ सीन ऐसा है, रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो यहाँ पे इन laptops को लॉन्च करना चाहते हैं मई एंड और जून तक। लेकिन यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट भी लगा हुआ है Windows 12 को इसके लिए पूरी तरीके से ऑप्टिमाइज करने के लिए आर्म के लिए नई चिप के साथ में। तो यहाँ पे ऐसा मान सकते हैं कि ये जो नए laptops हैं Windows 12 के साथ हमें देखने के लिए मिल सकते हैं मई एंड या फिर जून तक। लेकिन जो Windows 12 की एक्सपेक्टेड डेट है वो यहाँ पर सितंबर अक्टूबर तक जाती है। अगर भाई यहाँ पर Windows 12 आ जाती है, डेवलप हो जाती है पूरी तरीके से, तो ये laptops Windows 12 के साथ भी आ सकते हैं। लेकिन अगर नहीं तो फिर Windows 11 के साथ लॉन्च हो सकते हैं मई एंड या फिर जून तक, और बाद में Windows 12 का अपडेट इनमें रोल आउट किया जा सकता है। तो भाई ये laptops वाईफाई 7, ब्लूटूथ 5.4 जैसी एडवांस कैपेबिलिटीज के साथ आने वाले हैं और काफ़ी सारे मतलब हमें फीचर्स, बढ़िया परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलेगी। अब हमें पता है Windows 12 भी आ रही है, एमुलेशन भी बेहतर है, परफॉर्मेंस भी बढ़िया मिल रही है और प्रोसेसर तो है ही तगड़ा, बट फिर भी इस सबको पूरी तरीके से फुल्ली फंक्शन होने में थोड़ा टाइम लगेगा, खासकर Gaming के मामले में। अब चाहे इंटेल AMD कितने भी पीछे हो आर्म के मामले में, लेकिन यहाँ पर x86 के साथ वो उनके पास एक प्लस पॉइंट है। डेडिकेटेड GPU की पॉसिबिलिटी भी है, गेम्स भी सबसे ज़्यादा मिलते हैं, सबसे ज़्यादा गेम्स का सपोर्ट आपको उसके अंदर मिलेगा, तो एक रिलायबल ऑप्शन है Gaming के मामले में। और यहाँ पे एक और चीज़ है कि भाई Apple की तरह ये भी एक आर्म बेस्ड processor होने वाला है, तो वैसे ही आपको Apple की तरह पहले ही डिसाइड करना पड़ेगा कि कितनी रैम चाहिए, कितनी SSD चाहिए, तो ये भी एक काफ़ी एक इंपॉर्टेंट चीज़ होगी। और ऐसे में प्राइस भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करेगा लोगों के डिसीजन बनाने में कि क्या वो ये रिस्क लेकर Apple को छोड़ के इसके साथ जाएं या फिर नहीं। तो प्राइस भाई ठीक होना पड़ेगा, और सारी चीज़ अगर ठीक जाती है तो शायद एक राइट टाइम होगा विंडोज़ पे वापस स्विच करने का। और मैं तो भाई इसको एक्सपीरियंस करने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। तो आप बताना भाई कमेंट सेक्शन में आप क्या सोचते हो इसके बारे में। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को SUBSCRIBE करना। मिलते हैं अगली वीडियो में। This is urTeKguy signing off.